आज हम आपको एक ऐसी लड़की की कहानी बताने जा रहे हैं जो कि नौकरी सर्च कर रही थी, नौकरी ढूंढ रही थी, लेकिन अचानक से उसकी किस्मत बदली और वो इस समय भारत की सांसद बन गई है। Chandrani Murmu ओडिशा में क्योंझर लोकसभा सीट से जीतकर संसद पहुँची है और सबसे युवा महिला सांसद बनी है। 25 साल 11 महीने की उम्र में चंद्राणी ने एक और रिकॉर्ड अपने नाम किया है। वह सबसे कम उम्र की सांसद भी बन गई है। कुछ समय पहले तक चंद्राणी किसी भी अन्य युवा की तरह एक अच्छे करियर के लिए कोशिश कर रही थी, लेकिन अचानक उसकी राहें राजनीति की तरफ मुड़ गई। Chandrani Murmu ने मैकेनिकल इंजीनियरिंग में बीटेक किया हुआ है और वो सरकारी नौकरी के लिए तैयारी कर रही थी। समय समय पर प्रतियोगी परीक्षाएँ भी देती थी। चंद्राणी के परिवार में माता पिता के अलावा दो बहनें हैं। वो संयुक्त परिवार में रहती है। इन लोकसभा चुनावों में वो बीजू जनता दल के टिकट पर चुनाव लड़ी है और इस सफलता के लिए जनता और BJD प्रमुख नवीन पटनायक को श्रेय देती है। Chandrani Murmu को राजनीति एक तरह से विरासत में मिली है। उनके पिताजी के परिवार में तो कोई राजनीति में नहीं है, लेकिन उनके नाना हरिहर सोरेन पूर्व सांसद रह चुके हैं। एक आदिवासी इलाके से होने के कारण चंद्राणी वहां मुख्य तौर पर शिक्षा पर काम करना चाहती है। वह कहती है, हमारा जिला आदिवासी इलाका है, यहाँ लोगों के विकास के लिए सरकार की तरफ से बहुत सारी योजनाएँ हैं, लेकिन लोग शिक्षा से वंचित हैं। मैं इसके लिए काम करूंगी क्योंकि किसी भी इलाके के विकास के लिए वहाँ के लोगों का जागरूक होना बहुत ज़रूरी है। मतदान से कुछ समय पहले ही Chandrani Murmu को लेकर एक विवादित वीडियो भी प्रचारित किया गया था। चंद्राणी से उसको बदनाम करने की साजिश बताती हैं। उनका कहना है, मेरे लिए चुनाव प्रचार बिल्कुल भी आसान नहीं था। वो उतार चढ़ाव वाले दिन थे। उस वीडियो से मुझे बहुत हैरानी हुई थी, लेकिन आखिर में जीत सच की होती है। साथ ही मैं चाहूँगी कि जिस तरह से मुझे मौका मिला है उसी तरह दूसरे लोगों को भी मौका मिले। दोस्तों, ये थी कहानी उस 25 साल की महिला की जो कि नौकरी की तैयारी कर रही थी, लेकिन वो बन गई है सांसद। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें। साथ ही साथ V For Vinnovative को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।